इसको हम इन चारों एंट्रीज से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास जो AA inverse है और इधर टू कैंसिल होगा फोर से तो माइनस माइनस प्लस, तो one by three multiply by तो one by two multiply by three, तो ये बात प्रूव हो गई कि A A inverse is equal to I is equal to A inverse A. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। फेडरल बोर्ड ने इस सेशन से यानी 2022 से जो अपना इम्तिहानी निज़ाम है उसमें थोड़ी सी चेंजेस की हैं। इस बार वो कह रहे हैं कि हम सालाना इम्तिहान जो है वो SLOs बेस्ड लेंगे। तो इससे बच्चों में बहुत सारी कन्फ्यूजन है, कुछ बच्चों को समझ नहीं आ रही कि ये SLO क्या चीज़ होती है। तो मैं थोड़ा सा पहले ये बता देता हूँ कि ये SLOs से क्या मुराद है। SLOs कहते हैं जी Students learning outcomes. अगर आप अपनी मैथ की बुक्स को देखें तो उसमें हर यूनिट के शुरू में Students learning outcomes दिए गए हैं। जिस तरह अगर यूनिट नंबर वन को देखें तो इसमें पहले ही पेज पर स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स दिए गए हैं, जिसमें ये लिखा हुआ है कि after studying this unit the students will be able to define a matrix with real entries and relate its rectangular layouts with real life, define and identify row matrix, column matrix, rectangular matrix, square matrix, zero या नल मैट्रिक्स। तो इस तरह से ये सारे जो SLOs हैं ये लिखे हुए हैं। तो इनका मतलब ये है कि जब इस चैप्टर को आप स्टडी कर लेंगे तो उसके बाद आप ये सारे चीज़ें जो हैं डिफ़ाइन करने के या एक्सप्लेन करने के काबिल हो जाएंगे, यानी ये आपसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है ये वाली चीज़ें। तो अब बोर्ड ने ये किया है कि पहले तो वो जो एक्सरसाइज में क्वेश्चंस दिए गए होते थे उन्हीं में से पूछते थे, तो अब वो इन चीज़ों को फॉलो करेंगे। ये जो स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स हैं इसके मुताबिक क्वेश्चन पेपर बनाएंगे। क्वेश्चन में बातें वही पूछी जाएंगी जो इनसे रिलेटेड होंगी। जिस तरह यहाँ पर एक लिखा हुआ है कि multiply a matrix by real number, तो रियल नंबर के साथ किसी मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन के हवाले से जो भी क्वेश्चंस होंगे वो पूछेंगे, और वो क्वेश्चंस बुक के अंदर से भी हो सकते हैं और आउट ऑफ सिलेबस भी हो सकते हैं, यानी आपकी बुक के बाहर से भी किसी और बुक से भी ले सकते हैं, वो अपने तरफ से भी क्वेश्चन बना सकते हैं, लेकिन वो इतने मुश्किल क्वेश्चंस नहीं होंगे कि आपको उनकी समझ ना आए। जब आप इस चैप्टर को अच्छी तरह से समझ लेंगे और इन SLOs के मुताबिक पढ़ लेंगे तो इन SLOs से हट कर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, जो भी क्वेश्चन पेपर में आएगा वो इनके मुताबिक होगा। मैं आज एक SLO की वजाहत करता चलूँ। इसी चैप्टर नंबर वन में देखें नेक्स्ट पेज पर, पेज नंबर टू पे यहाँ पर लिखा हुआ है find multiplicative inverse of a non singular matrix A and verify that A A inverse is equal to I is equal to A inverse A where I is the identity matrix.
अब इसमें आपसे ये तकाजा किया जा रहा है कि आप इस रिज़ल्ट को वेरीफाई कर सकें और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स किसी भी non singular matrix का निकाल सकें। तो इसी रिज़ल्ट को अब हम वेरीफाई करते हैं। लेट्स से हमारे पास एक मैट्रिक्स ए है जिसकी एंट्रीज मैं ले लेता हूँ three minus one, two and minus two. तो इस मैट्रिक्स ए में हम इस रिज़ल्ट को वेरीफाई करते हैं कि A A inverse is equal to I, और फिर अगर AA inverse A करें तो वो भी इक्वल टू आई हो। वेयर एज आई क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, जिसको आप अच्छी तरह जानते हैं कि इसकी वैल्यू होती है वन ज़ीरो ज़ीरो वन। तो ये क्वेश्चन आपके जिस SLO से रिलेटेड है वो मैंने अभी आपको बता दिया है। अब इसमें यह हो सकता है कि बोर्ड के पेपर में हूबहू यही मैट्रिक्स आ जाए, क्योंकि ये मैट्रिक्स जो मैंने लिया है ये आपकी बुक के एक्सरसाइज में से लिया है। और ये भी हो सकता है कि वो मैट्रिक्स की एंट्रीज चेंज कर दें और फिर कहें कि रिज़ल्ट इसी को आपने वेरीफाई करना है। मतलब ये है कि रिज़ल्ट वही है, SLO वही है, आगे उसकी जो क्वेश्चन में दिया गया मैट्रिक्स है उसकी एंट्रीज चेंज हो सकती हैं थोड़ी बहुत। तो उसके मुताबिक अगर आपको इसका तरीका आता होगा तो आप जो भी एंट्रीज दी जाएंगी उनको आप आसानी से प्रूव कर सकेंगे। मतलब यह है कि आपको मेथड आना चाहिए, तरीक़ाकार आना चाहिए, फिर मैट्रिक्स जो भी हो उसमें आप उसको वेरीफाई कर लेंगे। इसमें हमने ये साबित करना है कि ए मैट्रिक्स को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करें तो आंसर आई आए, और दूसरी तरफ अगर AA inverse जो है उसको पहले लिख दें, ए को बाद में लिखें और उनको मल्टीप्लाई करें, उनका प्रोडक्ट्स लें, तो उसका आंसर भी आई आना चाहिए। आई क्या है? ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है जो एक यूनिक मैट्रिक्स होता है जिसकी वैल्यूज़ होती हैं वन, ज़ीरो, ज़ीरो और वन। तो ये आंसर आना चाहिए दोनों केसेस में, यानी लेफ़्ट साइड को सॉल्व करें तब भी यही आंसर आए, राइट साइड को सॉल्व करें तब भी यही आंसर आए, और चूंकि दोनों का सेम आंसर है तो दोनों आपस में इक्वल भी होंगी। तो ये चीज़ हमने प्रूव करनी है। तो इसके लिए हमने सिंपल दोनों साइड में प्रोडक्ट्स लेनी है मैट्रिसेस की, और दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने का तरीका हम पहले से जानते हैं। अब मसला ये है कि एक मैट्रिक्स तो गिवन है ए मैट्रिक्स, जिसको हमने मल्टीप्लाई करना है इसके इनवर्स से, और इनवर्स वाला मैट्रिक्स हमारे पास नहीं है। तो पहले हम इस मैट्रिक्स ए का इनवर्स फाइंड आउट करते हैं और उसके बाद फिर इसकी वेरिफिकेशन करेंगे, यानी दोनों साइडों को मल्टीप्लाई करेंगे। तो इनवर्स किसी मैट्रिक्स का निकालने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए, एक तो उस मैट्रिक्स का Determinant और दूसरी चीज़ है adjoint. तो चूँकि हमने मैट्रिक्स ए का इनवर्स निकालना है तो पहले हम इसका लेते हैं Determinant. अगर मैट्रिक्स ए का Determinant लें तो Determinant लेने के लिए हमें इसकी जो एंट्रीज़ हैं उनमें जो डायगोनल वाली एंट्रीज़ हैं उनका प्रोडक्ट पहले लिखना होता है, थ्री मल्टीप्लाई बाय माइनस टू, और इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे दूसरे दो एलिमेंट्स का प्रोडक्ट यानी two multiply by minus one, और अगर इनको मल्टीप्लाई कर लें तो थ्री टू ज़ार सिक्स माइनस सिक्स हो जाएगा, और इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है टू वन ज़ार टू माइनस टू, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स प्लस टू, क्योंकि टू टाइम माइनस का साइन है तो प्लस हो जाता है, और minus six plus two is equal to minus four. तो इसका जो Determinant की वैल्यू आ रही है वो है नेगेटिव फोर। फिर हमें इसका adjoint चाहिए, तो adjoint ऑफ ए ये एक मैट्रिक्स होता है जिसमें जो डायगोनल एंट्रीज़ हैं उनकी पोजीशन चेंज की जाती है, यानी इसमें जो फर्स्ट एंट्री थ्री है वो यहाँ पर नहीं आएगी बल्कि यहाँ पर फोर्थ पोजीशन पर हम थ्री लिखेंगे, और जिस पोजीशन पर माइनस टू है यानी फोर्थ एलिमेंट है उसको इधर फर्स्ट पोजीशन पर ले जाएंगे, माइनस टू इधर आ जाएगा, यानी थ्री और माइनस टू इन दोनों की पोजीशन चेंज कर देंगे, और जो दूसरे दो एलिमेंट्स हैं माइनस वन और टू ये अपनी पोजीशन पर ही रहेंगे, इनके चेंज होंगे सिर्फ साइंस, यानी ये जो वन है ये नेगेटिव वन है तो यहाँ पर ये प्लस वन हो जाएगा, और ये जो टू है फोर्थ एलिमेंट ये प्लस टू है तो यहाँ ये माइनस टू हो जाएगा। तो ये जो मैट्रिक्स अब हमारे पास आया है ये ओरिजिनल matrix ए का adjoint है। अब हम फाइंड आउट करते हैं ए का इनवर्स। उसके लिए फार्मूला क्या है कि adjoint A over determinant of A, values put कर दें, A inverse will be equal to adjoint A, ये मैट्रिक्स है minus two one minus two three और divided by determinant of A जिसकी वैल्यू है माइनस फोर, या हम इसको यूं भी लिख सकते हैं कि A inverse is equal to one over minus four into minus two one minus two three. अब ये जो वन ओवर माइनस फोर है ये जब इसके अंदर जाएगा तो इसके तमाम एलिमेंट्स से ये माइनस फोर डिवाइड हो जाएगा, तो हम इसको फिर यूँ लिखेंगे कि A inverse is equal to इसका फर्स्ट एलिमेंट है नेगेटिव टू, ये भी डिवाइड होगा माइनस फोर से, यानी minus two divided by minus four. Second element है वन, तो one divided by minus four. Third element भी माइनस टू है तो minus two over minus four, और इस तरफ है थ्री तो थ्री डिवाइडेड बाई माइनस फोर। तो ये हो गया AA inverse. अगर इसको मज़ीद थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें तो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, इधर भी टू वन ज़ार टू और टू टू ज़ार फोर, तो AA inverse की वैल्यू आ जाएगी। चूँकि वन भी नेगेटिव है, टू भी नेगेटिव है, दो माइनस के साइन हो तो ये प्लस हो जाएगा वन बाई टू, ये बन जाएगा माइनस वन ओवर फोर, ये भी दोनों माइनस साइन है तो प्लस वन बाई टू आएगा, और फोर्थ एलिमेंट होगा माइनस थ्री ओवर फोर। ये हमारे पास आ गया AA inverse matrix. अब हमने AA inverse matrix भी फाइंड आउट कर लिया है और ओरिजिनल ए मैट्रिक्स तो उसने हमें दिया हुआ है। तो अब हम इस रिज़ल्ट को वेरीफाई करते हैं। पहले हम इसकी लेफ़्ट साइड ले लेते हैं। तो लेफ़्ट साइड पे क्या लिखा हुआ है, A A inverse, A A inverse, इसको इक्वल हमने प्रूफ करना है इस आई मैट्रिक्स के। अब मैं इस आई मैट्रिक्स को अरेज कर देता हूँ। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, चूँकि ए का नाम पहले लिखा हुआ है तो पहले हम मैट्रिक्स ए लेते हैं जिसकी एंट्रीज हैं थ्री माइनस वन टू माइनस टू, और इसको मल्टीप्लाई कर देना है AA inverse के साथ। AA inverse के एलिमेंट हैं one by two minus one by four, इधर वन बाई टू है और माइनस थ्री बाई फोर। अब दो मैट्रिसेस की मल्टीप्लिकेशन का तरीका हमें मालूम है तो हम इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फर्स्ट मैट्रिक्स की जो पहली रो है थ्री और माइनस वन, इसने जाके मल्टीप्लाई होना है इस मैट्रिक्स के फर्स्ट कॉलम के साथ। तो थ्री मल्टीप्लाई होगा इस ऊपर वाले एलिमेंट से और माइनस वन मल्टीप्लाई होगा दूसरे एलिमेंट से, और दोनों के जो आंसर्स आएंगे उनको फिर हम आपस में ऐड कर देंगे। तो यहाँ लिखते हैं three multiply by one by two और उसमें ऐड करेंगे minus one multiply by one by two, ये एक एलिमेंट बनेगा। अब इसी रो को दूसरे कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री मल्टीप्लाई होगा इसके first element minus one over four से और इसमें ऐड करेंगे minus one multiply by minus three over four. जब हम दूसरी रो को लेंगे तो उसके जब पहले कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ थर्ड एलिमेंट बनेगा two multiply by one over two और इसमें ऐड करेंगे minus two multiply by one over two, और सेकंड रो सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई होगा तो two multiply by minus one over four और ऐड करेंगे minus two multiply by minus three over four. तो ये रिज़ल्ट आएगा लेफ़्ट साइड की मल्टीप्लिकेशन का। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लें तो three times one over two is equal to three over two, minus one multiply by one by two, तो this will be equal to minus one over two. Two से ये टू कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ वन आएगा और ये भी टू कैंसिल हो जाएगा तो माइनस वन आएगा।
इस तरफ देखें तो थ्री मल्टीप्लाई होगा माइनस वन ओवर फोर से, तो इसको हम लिख देंगे माइनस थ्री ओवर फोर, और माइनस वन मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री ओवर फोर से, तो टू टाइम्स माइनस है प्लस हो जाएगा थ्री ओवर फोर, और fourth element two one ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, ये बन जाएगा माइनस वन ओवर टू, और इधर टू कैंसिल होगा फोर से, तो minus minus plus three over two. अब अगर थ्री ओवर टू से वन ओवर टू माइनस कर लें तो चूँकि दोनों का सेम डिनोमिनेटर है तो डिनोमिनेटर वही रहेगा और थ्री माइनस वन हो जाएगा टू ओवर टू, तो यहाँ फर्स्ट एंट्री बनेगी टू ओवर टू। सेकंड में देखें तो माइनस थ्री बाई फोर है और प्लस थ्री बाई फोर है, चूँकि ये दोनों टर्म्स बिल्कुल इक्वल हैं और साइन डिफरेंट हैं तो ये कैंसिल हो जाएंगे, यानी minus three over four plus three over four cancel, तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो, इधर प्लस वन और माइनस वन ये भी ज़ीरो हो जाएगा, और यहाँ पर फिर दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, थ्री प्लस है और वन माइनस है, तो थ्री माइनस वन करेंगे तो ये भी टू ओवर टू आ जाएगा। या अगर हम टू ओवर टू को टू वन ज़ार टू और टू वन ज़ार टू कैंसिल करें तो वन ओवर वन यानी वन बन जाएगा। सेकंड ज़ीरो है, इधर भी ज़ीरो है और ये भी टू ओवर टू वन हो जाएगा, तो आंसर हमारे पास आएगा one zero zero one which is equal to I. तो लेफ्ट साइड जो हमने सॉल्व की है उसका आंसर हमारे पास आई मैट्रिक्स आ गया है। अब चलते हैं दूसरी इसकी जो राइट साइड है उसकी तरफ। टेकिंग राइट हैंड साइड, और राइट साइड पे था AA inverse A, यानी इसमें हमने प्रूफ करना है AA inverse A. तो इसमें चूंकि AA inverse पहले लिखा हुआ है तो जो AA inverse वाला मैट्रिक्स है उसको हम पहले लिखेंगे। इधर हमने फाइंड आउट किया था AA inverse वाला मैट्रिक्स, ये वाला मैट्रिक्स है one by two minus one by four और one by two minus three by four, ये मैट्रिक्स है AA inverse, और इसको मल्टीप्लाई करना है ए के साथ। ए मैट्रिक्स ये वाला है three minus one two minus two, three minus one two और माइनस टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है राइट साइड पे। अब हमने इस पहले मैट्रिक्स की रोज़ को दूसरे के कॉलम से मल्टीप्लाई करना है, तो फर्स्ट रो में first element one by two है, वन बाई टू मल्टीप्लाई होगा फर्स्ट एलिमेंट थ्री के साथ, और इसमें ऐड करेंगे सेकंड एलिमेंट इसका है माइनस वन बाई फोर जिसको मल्टीप्लाई करना है टू से, और इस रो को जब सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर वन बाई टू मल्टीप्लाई होगा माइनस वन से, और इसमें ऐड करेंगे।
Minus one by four multiply by minus two. और सेकंड रो को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें first element one by two है, ये मल्टीप्लाई होगा थ्री के साथ, और इसमें ऐड करेंगे second element minus three by four multiply by two. और second row second column first element one by two multiply by first element minus one, और ऐड करेंगे सेकंड एलिमेंट इधर है माइनस थ्री बाई फोर जो कि मल्टीप्लाई होगा इसके सेकंड एलिमेंट, इस कॉलम के जो सेकंड एलिमेंट है माइनस टू से। तो ये आंसर आएगा इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन का। अब इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करें तो one by two multiply by three, three by two हो जाएगा, और इधर one by four multiply by two करेंगे तो टू का टेबल फोर पे टू टाइम्स, तो ये हो जाएगा वन ओवर टू माइनस का, माइनस वन ओवर टू। यहाँ पर देखें तो ये भी हो जाएगा माइनस वन ओवर टू, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक तो टू कैंसिल होगा, ये वन ओवर टू रहेगा, और साइन चूँकि टू टाइम्स माइनस है तो यहाँ पर ये प्लस वन ओवर टू आएगा। सेकेंड रो में three multiply by one by two, this is equal to three over two, और इस तरफ ये टू टू ज़ार फोर होगा तो ये थ्री ओवर टू बनेगा, लेकिन साइन इसका माइनस रहेगा, यानी माइनस थ्री ओवर टू। और इसमें माइनस वन को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन बाई टू, और माइनस टू को मल्टीप्लाई करना है माइनस थ्री ओवर फोर से तो टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस और माइनस दो माइनस के साइन मल्टीप्लाई हो तो प्लस हो जाएगा, और one times three, three over two बचेगा। अब अगर इसको मज़ीद सॉल्व करें, सिंप्लीफाई करें, तो थ्री बाई टू में से वन बाई टू माइनस करेंगे तो ये टू बाई टू आएगा, चूँकि दोनों का डिनोमिनेटर टू है तो वही इसका एलसीएम हो जाएगा और न्यूमरेटर अनचेंज्ड होंगे तो थ्री माइनस वन करेंगे टू ओवर टू। सिमिलरली इस तरफ देखें तो माइनस वन बाई टू और प्लस वन बाई टू ये तो कैंसिल हो जाएंगे, ज़ीरो आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर थ्री बाई टू प्लस है, थ्री बाई टू माइनस है तो ये भी कैंसिल हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएगा। और वन बाई टू माइनस है, थ्री बाई टू प्लस है, दो टू अगर इसका सेम डिनोमिनेटर ले लें तो ऊपर three minus one two over two plus आएगा। और इस टू ओवर टू को अगर वन ओवर वन कर लें तो ये टू ओवर टू भी वन ओवर वन हो जाएगा, क्योंकि टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर वन ओवर वन को हम सिर्फ वन लिखेंगे, इधर ज़ीरो है, इधर भी ज़ीरो है और ये भी वन हो जाएगा। तो ये आंसर भी वन ज़ीरो ज़ीरो वन आएगा, which is equal to identity matrix I. तो जो राइट साइड का आंसर था वो भी आई के इक्वल है, जो इधर लेफ़्ट साइड का आंसर हमने निकाला वो भी आई के इक्वल है, और दोनों चूँकि आई के इक्वल हैं तो दोनों आपस में भी इक्वल हैं। तो ये बात प्रूव हो गई कि A A inverse is equal to I is equal to A inverse A. तो नीचे हम लिख सकते हैं कि hence A A inverse is equal to I is equal to A inverse A. और यही रिज़ल्ट प्रूव करना था। आपके SLO में भी यही चीज़ लिखी हुई है कि बच्चे जो हैं इस काबिल हो जाएंगे कि वो ये रिज़ल्ट ख़ुद प्रूव कर सकें, इसको वेरीफाई कर सकें। अब अगर आपके पेपर में जो मैट्रिक्स ए है उसकी वैल्यूज़ कुछ और दी जाती हैं, यानी ये वाली एंट्रीज़ नहीं होती, कुछ और होती हैं, तो भी आप इस तरीक़ाकार को इस्तेमाल करते हुए उसको प्रूव कर सकते हैं कि A A inverse is equal to I is equal to A inverse A, यानी ये रिज़ल्ट तक आप पहुंच सकते हैं। तो इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप इजीली ख़ुद ही इसको सॉल्व कर लेंगे, चाहे एंट्रीज़ कुछ भी हों। तो SLOs based paper का मतलब यही है कि जो टॉपिक दिया गया है सेम वही होगा, उसमें कोई वो चेंज नहीं करेंगे, इस SLO के मुताबिक ही होगा। अब ज़्यादा से ज़्यादा वो ये तब्दीली कर सकते हैं कि जो गिवन मैट्रिक्स है उसके अंदर जो वैल्यूज़ हैं वो कुछ और रख दें, और वो भी इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं रखेंगे। जो गिवन मैट्रिक्स है इससे जो अगर चेंज्ड क्वेश्चन हुआ, अनसीन क्वेश्चन हुआ, तो उसकी वैल्यूज़ वो बहुत आसान देंगे आपको, वो इतना मुश्किल नहीं होगा, आप उसको ईज़िली सॉल्व कर सकेंगे। ओके जी, ये तो था हमारा आज का लेसन। अब इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।